देखो अपन कर रहे थे क्षार अग्निक्रम विधि, तो अपन ने क्षार का सामान्य ज्ञान, क्षार क्रम क्यों श्रेष्ठ है ये बताया गया, अग्निक्रम क्यों श्रेष्ठ है क्षार क्रम से ये भी देख लिया था। फिर क्षार के गुण, क्षार के दोष, क्षार के योग रोग, क्षार के अयोग रोग, क्षार के भेद, द्विविध भेद और त्रिविध भेद। द्विविध भेद को क्या बोलते हैं और त्रिविध भेदों में क्या क्या होता है। अपन ने बात की थी भाई इसमें प्रतिवाप किया जाता है। प्रतिवाप मतलब प्रतिवाप का मीनिंग मैंने बताया था कि भाई कोई गर्म वस्तु को, मतलब जैसे कोई अपने उस कोई लोहे की वस्तु को गर्म कर ली, एकदम लाल कर ली, फिर उसको पानी में बुझाते हैं, मतलब जो क्षार बनाते हैं ना उसको पानी इकट्ठा करते हैं उसमें बुझाते हैं, मतलब उसको बार बार उसको डुबोते हैं, ठंडा करते हैं, और उनके साथ साथ ये औषधि डालेंगे तो क्या बनेगा, तीक्ष्ण। अगर ओनली बस बुझाना बुझाना है तो मध्य बनेगा, और कुछ नहीं करता, ओनली नॉर्मल पानी रहता है जिसमें औषधियों का युक्त पानी होता है, वो क्या होता है, मृदु क्षार। अपन बात है कि प्रतिसारणीय क्षार बनाने की विधि, तो मतलब प्रतिसारणीय क्षार यहाँ पे देखो मैं जहाँ स्पॉटलाइट है, क्या बोला है, बाह्य प्रयोग वाला प्रतिसारणीय क्षार, मतलब जो बाह्य प्रयोग किया जाता है अपनी जो बॉडी में बाह्य, मतलब कौन सी स्किन डिजीजों में यूज किया जाता है ना, वो क्षार कैसे बनाते हैं, वो बनाने की विधि अपन करते हैं, प्रतिसारणीय क्षार बनाने की विधि। अब देखो काका मुस्कक, काला मुस्कक, ये एक तो औषधि है। काला काला मुस्कक लेकर उसका गीला ही मूल, गीला मूल यानी उसकी गीली जड़, ठीक है, शाखाओं के साथ, मतलब उसके पत्ते, तने, टहनियाँ लेकर छोटे छोटे टुकड़े कर लें उसके, मतलब ये एक प्लांट है, उसको मतलब जड़, गीली जड़ ले लो, उसके पत्ते, उसकी जड़, मतलब इसकी टहनियाँ जितनी भी है उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लो, पूरा प्लांट काम में आता है। शिला पृष्ठ पर एकत्रित कर चूने के पत्थर डालकर तिल कुतलों में अग्निदीप्त करें, और एक मतलब एक साफ सी जगह जहाँ पत्थर की हो उस पर उसको टुकड़ों को इकट्ठा कर लिया। टुकड़ों को इकट्ठा करने के बाद में क्या करना है, उसमें चूना पत्थर, चूना पत्थर यानी कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री, वो डाल दो, ठीक है। और फिर क्या है, तिल के कुतलों, मतलब जो तिल का पौधा होता है ना, तिल, तिल जानते हो, जिससे तिल का तेल निकलता है, उनके डंडे होते हैं, मतलब जैसे जब तिल पैदा होता है ना तो इतना बड़ा डंडा होता है एक तरीके से, ये ऐसा, तो वो सूखे सूखे रहते हैं, उनको क्या करना है, उनको अग्नि जलाने के लिए यूज करो। तो वही क्या क्या हो गया, एक तो काला मुस्कक ले लिया आपने, ठीक है, उसमें आपने चूने का पत्थर डाल दिया, बहुत सारे पत्थर, और आपने तिल के जो, तिल के जो लकड़ी होती है ना जलाने की, जो अपन घर में रोटी बनाने के लिए चूल्हों में यूज होती है, तो उसको पत्थरों पे जला दो, मतलब एक राख बना लो। तो चूने के पत्थर डालकर तिल के कुतलों से अग्नि प्रदीप्त करें, अग्नि प्रदीप्त करेगा जलेगा। अग्नि स्वतः शांत होने पर, अब मतलब पूरा जो जितनी भी सामान थे, क्योंकि ये भी एक प्लांट है, जलेगा, और जो अपन ने चूना पत्थर डाला वो लाल हो जाएगा, एकदम भस्म बन जाएगी उसकी, एकदम लाल हो जाएगा, ठीक है। और जो क्या बोलते हैं, जो अपने लकड़ी के टुकड़े थे किसके, जो जलाने में अपन यूज तिल की वाले, वो भी एक तरीके से राख बन जाएगी मतलब। तो ये बोला कि अग्नि स्वतः, अब ऑटोमेटिक बुझ जाने दो, ऐसे नहीं कि तुम पानी डाल रहे हो छींटे, ऐसे नहीं, ऑटोमेटिक बुझेगी। तो का होने पर मुस्कक की भस्म को चूने की भस्म से अलग कर एकत्रित कर ले। अब दो तरह की भस्म बन गई उसमें, एक तो अपने जो अपन ने ये जलाई थी ना तिल के टुकड़ों वाली, वो किसमें मिल गई, काला मुस्कक में। तो इसको अलग कर लो, और जो चूना पत्थर है, चूना पत्थर क्योंकि सफ़ेद रहेगा वो अलग ही दिखेगा, तो उसको अलग कर दो, और अपनी वो है जो काली काली भस्म है उसको अलग कर लो। फिर आप दूसरी तरह इसी तरह अमलतास, स्नुई, कुटज, आम, करंज, कनेर, तिलवक, चित्रक, अग्निपंथ, चारों कोसा तक छेड़, धर्मागादी, पटोली, देवदाली, जौ, नाल, इनको भी भस्म रूप में बनाकर एकत्रित कर लें और इन सब प्लांटों की भस्म बना लें कि इनको जला जला कर जला जला कर, भस्म यानी इनके जड़ों को, इनके तनों को, इनकी टहनियों को, इनके फूलों को, इनके पत्तों को मतलब जला के भस्म बना लो, मतलब एक तरह के राख बना लो। दो चीज़ हो गई, एक तो ये राख हो गई, एक ये राख हो गई, ठीक है। अब क्या करना है, अमलतास की भस्म एक द्रोण और मुस्तक की भस्म, जैसे कि ये इस वाली, इस वाली में से कितनी लेनी है, एक, एक द्रोण, और मुस्कक की भस्म कुछ अधिक, तो एक द्रोण से अधिक लेनी है। और ये वाली भस्म कितनी लेनी है, एक द्रोण से अधिक, मतलब थोड़ी सी ज़्यादा भस्म कुछ अधिक लेकर बराबर मात्रा में गोमूत्र व जल मिलकर, कि जैसे कि आपने एक लीटर गोमूत्र लिया, एक लीटर जल लीजिए, तो यहाँ पे बोल दिया कि मिलित मात्रा एक हज़ार पल। कहने का मीनिंग ये है कि एक हज़ार पल तो आप गोमूत्र लीजिए, एक हज़ार पल पानी लीजिए, आप दोनों को मिक्स कर लिया। दोनों को मिक्स करने के बाद में क्या होता है, उसमें क्या करना है, उसमें घोल लें। इस कौन सी भस्म को, जो अपन ने ये भस्म बनाई थी ना, उसकी एक द्रोण, फिर उसकी थोड़ी सी ज़्यादा ये, तो दोनों को किसमें मिलाना है, इसमें गोमूत्र और जल में, उसको घोल लिया आपने, घोल लिया। फिर मोटे वस्त्र से छान लें। अब घोल लिया, उसके बाद उसको छान लो। फिर छना हुआ जल पिच्छिल लाल निर्मल व तीक्ष्ण होता है। और जो छन गया ना जल नीचे इकट्ठा हो गया, जो अपने भगोने में जल इकट्ठा है, वो क्या है, पिच्छल, चिकनाई युक्त एकदम लाल निर्मल और तीक्ष्ण होता है। ये एक तरीके से क्षार बन गया। क्या बन गया, क्षार। कौन सा क्षार, मृदु क्षार, ये वाला क्षार बन गया, ठीक है। अब इसको अपन बनाएंगे, मध्य बनाना है, तीक्ष्ण बनाना है, वो उस हिसाब से देखो। अब इसी छने पानी को लोहे के पात्र में रखकर पकाएं, ठीक है। अब इसको मतलब पकाएं एक तरीके से, लोहे का पात्र रख दिया आपने, एक कढ़ाई रख दी लोहे की, उसमें उसको डाल लिया छने हुए पानी को। अब कलछी चलाते रहें। अब पृथ्वीवाप दे, पृथ्वीवाप दे मतलब एक तरीके से जो थे ना, अभी नहीं बना, सॉरी वो मैं जल्दी बोल दिया, अभी ये मृदु क्षार नहीं बना, अभी बनेगा। पृथ्वीवाप दे, पृथ्वीवाप मतलब एक तरीके से जो अपन ने बताया था ना यहाँ पे पृथ्वीवाप के साथ साथ ये सब दिया जाता है, ओनली पृथ्वीवाप दिया जाता है, और यहाँ पे ऊपर पृथ्वीवाप भी नहीं पड़ता, ओनली मृदु होता है। तो ये बता रहा है कि इस छने पानी को लोहे के पात्र में रखकर पकाएं, कलछी को चलाते रहें। अब प्रतिवाप दे, पूर्वोक्त चूने की भस्म, जो चूने की भस्म अपने गर्म की थी ना, उसके साथ कहाँ पे, यहाँ पे इस मुस्क के साथ चूने की भस्म तो कर सकती थी कि भाई चूने के पत्थर डालकर तिल के कुतलों पर अग्नि प्रदीप्त करे। तो इस चूने भस्म, अभी गर्म रहेगी, एकदम लाल है, देखो चूने की भस्म एकदम लाल है, ठीक है। तो चूने की भस्म, भस्म शर्करा, शंख नाभि, सुक्ति, क्षीरपंक, इन सभी को तप्त कर पूर्वक्त, मतलब इनको तप्त कर लो, मतलब लोहे, मतलब तप्त यानी एकदम अग्नि लाल, एकदम लाल अग्नि में जला जला के इनको लाल कर लो। फिर उसको उस पानी में जो मतलब कढ़ाई पे था ना पानी, उसको अपन चला रहे थे, कलची चला रहे थे, उसमें उसको बुझा दो, मतलब एकदम उसमें पटक दो। कुड़व क्षार जल अलग करने पे इसमें बुझाएं। कुड़व क्षार मतलब एक तरीके से मात्रा है भाई, कुड़व क्षार मतलब इतना पानी निकालो, कुड़व क्षार जल करके इसमें बुझाएं, मतलब एक तरीके से उसे एक अलग पात्र निकाल लो, उसमें एक कुड़व मात्रा, मतलब कुड़व यानी होता है कुछ बारह किलो के लगभग हो, ऐसा कुछ होता है, तो उसमें से अलग करके उसमें बुझानी है। किसको? चूने की भस्म को, शंखनाभि को, सुक्ति को, क्षीरपंक को, इन सबको बुझाना है। मतलब ये कितनी थी, एकदम अग्नि में लाल थी, इनको मतलब ठंडा करना है। फिर तथा इसी क्षार जल में बारीक पीस कर मिलाएं, और मतलब इनको फिर अब बुझ गई, ठंडी हो गई, तो इनको पीस लो, बिल्कुल बारीक पीस लो, बिल्कुल चूर्ण बना लो। फिर इसमें बारीक पीस कर मिला लिया, फिर बाकी बाकी बने क्षार जल में मिलाना प्रतिवाप कहलाता है। और मतलब अब अलग करके देखो, कुड़व क्षार में अपन ने क्या किया था, अलग किया था, उस थोड़े से मतलब पूरी एक कलची थी, मतलब दस लीटर, आप समझो इस चीज़ को, मैं बताऊंगा आपको, इजी करके बताऊंगा इस चीज़ को कि भाई आपने क्या किया था, मतलब दो भस्म बनाई, ठीक है, आपने फिर इन दोनों भस्मों को गौमूत्र और पानी में मिला लिया, उसको छान लिया। अब एक कढ़ाई पे भट्टी चल दी और कढ़ाई को उसको ऊपर रख दिया और उसमें डाल दिया। अब उसमें आपने एक टंकी में मान लो कुछ भी दस एक लीटर अपने बाहर निकाल लिया। अब उसमें आपने ये चीज़ डाली, सुक्ति, क्षीरपंक, इनको ठंडा किया, फिर इनका चूर्ण बनाया, चूर्ण बना के इसमें मिला दिया टंकी वाले पानी में। फिर अब क्या करना है, इस, इस पानी को अपन उसमें डालेंगे पूरी भरी बड़ी कढ़ाई में, बड़ी कढ़ाई में डालेंगे तो क्या होता है, प्रतिवाप कहलाता है कि इस फिर बाकी बने क्षार जल में मिलाना प्रतिवाप कहलाता है। इस तरह कंक, कपोत, सीख की बीट, चतुष्पाद पक्षियों का पित्त, हड़ताल, मैनसी, लवण, इन सभी को बारीक पीसकर क्षार जल में मिलाना भी आचार्य वाग्भट ने प्रतिभ प्रतिवाप माना है। मीनिंग ये कि आप कितना कि आप कितना डालोगे, सिंपल सी बात है कि कितना तीक्ष्ण बनाना चाहते हो, कितनी औषधि उसमें ऐड करते जाओगे, वैसे आप उनको गर्म कर करके डालते जाओ, बुझाते जाओ, पीसते जाओ, मिलाते जाओ, पीसते जाओ, मिलाते जाओ। तो ये बोलते हैं कि अपन ने यहाँ पे देखा था कि प्रतिवाप, इसी को प्रतिवाप बोलते हैं कि जितना तीक्ष्ण बनाना ना। अब देखो यहाँ पे तीक्ष्ण क्षार में ये औषधियों का प्रतिवाप डाला जाता है, इन औषधियों को भी जला के ठंडा करके इसका चूर्ण बना के डाला जाता है, ठीक है। इसमें ओनली प्रतिवाप प्रतिवाप डाला जाता है मध्य में, और इसमें कुछ नहीं डाला जाता है, ऐसे होता है। अब प्रतिवाप डालने के बाद चलाते रहे घट तथा घटे होने पर तथा कुलची से चिपकने आदि से चिपकने अग्नि से उतार लें। अब मान लो कि वो क्षार अपन चलाते रहे चलाते रहे अग्नि पे, पानी उड़ेगा क्योंकि अग्नि चल रही है नीचे। अब वो जब कलछी पे, जब पलटे पे चिपकने लग जाए, चिपकने लग जाए मतलब वो पलटे पे चिपकने लग जाए, एक तरीके से पानी नहीं रहे, थोड़ा गाढ़ा हो जाए और पलटे पे चिपकने लग जाए, तब उसको अग्नि से उतार लें।
ठंडा होने पर लोहे के पात्र में रखकर जौ के ढेर में पात्र को गाड़ दें। कहने का मतलब यह है कि लोहे का एक डब्बा लो, वो ठंडा हो गया, अग्नि उतार लेने बाद अब लोहे का एक डब्बा लो, उसमें उसको भर दो और जौ के पात्र में उसको रख दो। ठीक है, ठंडा होने पर लोहे के पात्र में रखकर जौ के ढेर में पात्र को गाड़ दें। यह मध्यम क्षार विधि है। सात दिन बाद इसका प्रयोग करें तो ये क्या बनता है, मध्यम बनता है। मध्यम। अब इसको तीक्ष्ण बनाना क्या करेगा, तीक्ष्ण तीक्ष्ण बना दो, ये औषधि और डाल दो साथ में तो तीक्ष्ण बन जाएगा। चित्रक दंती लागनी अति स्वच्छ सर्पी श्रवण श्री, ये औषधि और डाल दो तीक्ष्ण बन जाएगा। और जो बनाया क्या था, मध्यम था। आप उनको मृदु कैसे बनाना है, पृथ्वी आप मत डालो, ओनली चूने की भस्म डालो बस। मतलब चूने की भस्म ये जो अपन ने शुरुआत में भस्म बनाई थी ना उसके साथ, मुस्तक के साथ, वही आपको डालनी है, बाकी ये सब नहीं डालना, वो मृदु बन जाएगा। यदि रखे रखे क्षार का जलीयांश कम होने व गाढ़ा हो जाए तो उसमें बल शक्ति लगने के लिए, बल शक्ति लगने के लिए क्षार जल, क्षार अम्बू मिलाना चाहिए। कौन सा, ये वाला शुरुआत में जो तैयार होता है ना छानने के बाद में, वो पानी उसमें मिलाते रहो। अगर गाढ़ा हो जाए, मान लो सूख जाए वो, ठीक है, तो उसमें ये ये पानी मिलाते जाओ, क्षार अम्बू, ये इसको क्षार अम्बू बोला था। क्षार अम्बू कैसे बनता पता लग गया ना कि ये शुरुआत में दो तरह की भस्म होती है, उनको गोमूत्र और पानी में मिलाकर एक छानते हैं वो क्षार अम्बू, तो उसमें क्षार अम्बू मिलाते रहे। अब देखो तीक्ष्ण मध्यम मृदु क्षार की पहचान कैसे होता है। जैसे किसी ने बोल दिया कि ये बताओ कि कौन सा है, जैसे टेस्ट हुआ आपका लेबोरेटरी में, प्रैक्टिकल आ गया कि चेक करके बताओ कि ये तीक्ष्ण है कि मृदु है कि मध्यम है, कैसे बताओगे? तो ये है कि एक ट्रिक्स है। सौ तक गिनती तक अरंड ताल पर क्षार को गिराएं। अरंड ताल मतलब एक तरीके से जो अरंड का पत्ता होता है या अरंड का जो तना होता है, प्लांट है एक तरीके से, उस पर उसको गिराएं सौ तक की गिनती। आप सौ तक की मतलब सौ सेकंड मान लो कि सौ सेकंड तक आप उस पर डालो। यदि सौ गिनती से पूर्व ही अरंड नाल जल जाए तो अति तीक्ष्ण है। कि मान लो कि सौ गिनती पूर्व नहीं हुई, पचास पे ही एकदम जल गया वो, उस पर गिरते रहे गिरते रहे गिरते रहे तो वहाँ पे आग लग गई। यदि सौ तक गिनती के बाद भी ना जले, अगर सौ तक गिनती की पार करके एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, जब भी वो जला नहीं तो क्या हो गया, अति मृदु, मतलब बिल्कुल नॉर्मल है। अगर एक सौ तक गिनती तक अरंड काल जल जाए, मतलब नब्बे पे पहुंचा, पचानवे पहुंचा, एक सौ पाँच पे पहुंचा, तो वहाँ पे वो जल गया, मतलब तीक्ष्ण क्षार है भाई, हाँ तीक्ष्ण क्षार है। और मतलब पचास पे ही जल गया, चालीस पे ही जल गया तो अति तीक्ष्ण है। और मान लो अस्सी मतलब नब्बे, पचानवे, सौ, एक सौ दस पे तक जला तो तीक्ष्ण है, और उसके बाद भी नहीं जला, एक डेढ़ सौ तक भी नहीं जला तो वो मृदु है। ये एक तरह का प्रयोग है, मतलब एक तरीके से आप ऐसे टेस्ट कर सकते हो कि ये क्या है, तीक्ष्ण क्षार, मृदु क्षार और मध्यम क्षार जांचने की विधि। अब करेंगे क्षार प्रयोग विधि। क्षार प्रयोग विधि में पूर्व क्रम, प्रधान क्रम आते हैं, वही फिर पश्चात क्रम आते हैं, ये अपन कल करेंगे। और कल लेंदी क्लास चलेगी, मतलब थोड़ी बड़ी चलेगी, और कल ये चैप्टर पूरा होगा, अपना क्वेश्चन भी कराएंगे, मतलब कल अपनी नवरात्रा स्थापना है, अपना कोर्स भी कंप्लीट हो जाएगा कल। ठीक है, thank you.